जब हम राष्ट्र निर्माण में हिंदी की भूमिका की बात करते हैं तो ये बात हमें सोचना पड़ेगी कि हिंदी सिर्फ भाषा नहीं है, हिंदी संस्कृति, संस्कार और परिवेश भी है। आप में से बहुत सारे लोग या शायद सभी लोग क्षेत्र में जाएंगे, फील्ड में जाएंगे, काम करने जाएंगे, गांव में जाएंगे, छोटे-छोटे कस्बों में जाएंगे, और उन गांवों में, कस्बों में वहाँ के रहने वाले लोगों के पास जो भाषा है वो उनकी अपनी भाषा है। और अगर आप उनके साथ उनकी अपनी भाषा में संवाद करते हैं तो आपके लिए बहुत सारा काम बहुत आसान हो जाता है, बहुत सुगम हो जाता है। जब बातें बिगड़ने लगें, जब बातें बिगड़ने लगें जैसा होता है कभी-कभी, जब बढ़ने लगे कठिनाइयां जैसा होता है कभी-कभी, जब आमदनी लगे घटने और खर्चे हों हजार, हंसना चाहो तब भी तनाव बना रहे लगातार, कोई भी कदम उठाने से पहले जब पड़े बार-बार सोचना, करना चाहे जो भी लेकिन मैदान मत छोड़ना।
कि भाषा जो है आप कान से सीखते हैं, पढ़ने से नहीं सीखते। जितना आप सुनेंगे और जितना बोलेंगे उससे भाषा आती है, और भाषा इतनी अपने अंदर एक आत्मसात हो जाती है कि आप उनकी तरह बन जाते हो। तो आज के तारीख पे ऐसी एक मेरी परिस्थिति है कि सौराष्ट्र के लगभग गांवों तक मैं पहचान सकता हूं कि व्यक्ति कौन सा गांव का है। जोशी जी का जो हमें जो संदेश था यही है कि भाई किस तरह से हम लोग एकजुट हो सकते, लैंग्वेज, भाषा को एक एकजुट होने के माध्यम कैसे बना सकते, इसके बारे में हमको सोचना चाहिए। और।